हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है let's crack NTA UGC NET. आज हम फिर एक आईसीटी के नए कंसेप्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं। I hope कि वीडियो स्टार्ट हो गया होगा, स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो गई होगी, काफ़ी बच्चों ने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया है। सबको गुड इवनिंग है। तो इससे पहले कि आप पूछें कि अब आईसीटी अभी और कितना दिन चलेगा, तो बस अब एक दो लेक्चर और बाकी हैं, क्योंकि आप सबको नंबर सिस्टम समझाना है और उसके बाद थोड़ा बहुत और क्लासेस होंगी। उसके बाद आईसीटी ख़त्म होगा, फिर हम नए टॉपिक पे मूव करेंगे, देखते हैं नया टॉपिक क्या होगा। तो आज हम बेसिकली गाइस बात करने वाले हैं यहाँ पे Monitors and Printers की बात करने वाले हैं कि मॉनिटर कितने टाइप के आते हैं, क्योंकि इस पर क्वेश्चन आए हैं, क्या क्या टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं, और इसके अलावा Printers किस किस टाइप के आते हैं, थोड़ा सा हम यहाँ पे आज जान लेंगे। सर आप ऐसे ही पढ़ाइए, हम सब लॉकडाउन में पढ़ाई कर जेआरएफ क्रैक कर लेंगे, thank you. पर आप कल बताया नहीं आरोग्य सेतु ऐप ओपन सोर्स होगा, इसका क्या मतलब है? ओपन सोर्स हो गया, ओपन सोर्स तो नहीं होगा ऐप। ओपन सोर्स का मतलब है कि कोई भी उसको एडिट कर सकता है, बट ऐसा होगा नहीं, आ, ऐसा नहीं हो सकता, बट मुझे आइडिया नहीं है। अगर ओपन सोर्स है तो इसका मतलब ये होगा कि कोई भी उस ऐप को एडिट कर सकता है। ठीक है जी, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं। मेरा नाम Kumar Bharat है, पेपर उनका मैं ट्रेनर हूँ, जेआरएफ क्वालिफाइड और सरल से सरल एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करता हूँ कठिन से कठिन कंसेप्ट की। तो डेली हम आते हैं यहाँ पे सात बजे शनिवार को, यानी परसों ऑफ होगा, और वैसे डेली आप आ जाया करिए, पेपर उनके इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स की पूरी तैयारी आपकी इस चैनल पे इस समय हो जाएगी। तो अगर पूरा playlist आप देखना चाहते हैं तो चैनल का नाम क्लिक करके, playlist को क्लिक करके आप पूरी की पूरी videos देख सकते हैं। और इसके अलावा बात करते हैं अनअकैडमी की, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे आपको live classes, structured courses, live test सब कुछ मिलता है। घर बैठे बैठे ऑनलाइन तैयारी आप कर सकते हैं अपने कोर्स की। तो आप देखते हैं कि अब हर चीज़ ऑनलाइन होती जा रही है, शॉपिंग भी ऑनलाइन हो गई है, चश्मा भी ऑनलाइन बनने लगा है, तो एजुकेशन कैसे पीछे रहेगा। ऑनलाइन मतलब एडवांस्ड, ऐसा ना सोचें कि लॉकडाउन है तो ऑनलाइन ही पढ़ना पड़ेगा। लॉकडाउन रहे ना रहे, हर चीज़ ऑनलाइन शिफ्ट हो गई है। ऑनलाइन के कई फ़ायदे हैं, ऑफलाइन जाके आप देख सकते हैं, ट्रेनर से भी बात कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया के टॉप ट्रेनर्स आपको मिलते हैं, काफ़ी फैसिलिटीज़ आपको ऑनलाइन मिल जाती हैं। कितने सारे ट्रेनर्स आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पे कोर्सेज बना रहे हैं, मेरे भी कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और मॉक टेस्ट है, पेपर 1 पेपर 2 सब कुछ आपको एक ही Subscription में मिलता है। Unacademy Learning App download कर लीजिए और यहाँ पे कोशिश करिए जितना ज़्यादा ड्यूरेशन का आप Subscription लेंगे उतना ज़्यादा आपको सस्ता पड़ेगा, उतना फ़ायदा होगा, उतना लंबा चलेगा। तो कोशिश करिए कि लंबे से लंबा, ज़्यादा से ज़्यादा ड्यूरेशन का ही आप Subscription लें और 10% डिस्काउंट प्राप्त करने के लिए और ज़्यादा उसके ऊपर KB10 code का ज़रूर प्रयोग करें, जिससे आपको 10% का लाभ हो जाएगा। ठीक है जी, तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। टाइप्स ऑफ मॉनिटर की बात कर लेते हैं यहाँ पे।
तो टाइप्स ऑफ मॉनिटर में सबसे पहला है हमारे पास पॉइंट सीआरटी यानी कैथोड रे ट्यूब का। सीआरटी Monitors क्या होते हैं, किसी को आइडिया है क्या? कोई शक्तिमान वाले ज़माने से है जब हम लोग शक्तिमान देखते थे। आ, किसी किसी के घर में ब्लैक एंड वाइट टीवी भी उस समय होगा, मेरे घर में ब्लैक एंड वाइट टीवी था, किसी किसी घर में कलर्ड भी टीवी होगा, लेकिन वो टीवी बहुत बड़े होते थे और उनकी स्क्रीन जो है वो कुछ ऐसे कर्व्ड सी होती थी, कभी ऐसे करके टीवी होती थी। तो ये वाली जो स्क्रीन होती थी ये हमारी सीआरटी मॉनिटर होता है, जिसका फुल फॉर्म है कैथोड रे ट्यूब। तो ये अगर इसका साइड से देखो तो ऐसे पीछे से इतनी लंबी निकली रहती है, इतनी लंबी सी निकली रहती थी, बड़ी सी टीवी होती थी। तो पहले, हाँ, तो पहले जो भी आ, पिक्चर दिखाने का तरीका था, फिल्म दिखाने का जो तरीका था टेलीविज़न पे, वो कैथोड की रे होती थी। रे, एक कैथोड जो है वो एक टाइप की रोशनी होती है। तो असल में क्या होता है, अगर इस टीवी को आप आधे से देखोगे तो अंदर एक पिक्चर ट्यूब होती है जो कि इस तरीके से होती है, और यहाँ पे एक वैक्यूम ट्यूब लगी रहती है जो कि प्रोजेक्ट करता है, पर्दे की तरीके से ये होता है, तो आपको यहाँ पे आगे चित्र दिखाई देता है। तो क्योंकि अब यहाँ प्रोजेक्ट करना पड़ता है तो उसकी दूरी आपको रखनी पड़ती थी यहाँ पे, और बड़ी भारी ये टीवी होती थी और बड़ी महंगी भी होती थी, और उसको एक जगह से उठा के दूसरे जगह लिखना बड़ा कठिन था, क्योंकि इसका कांच का पूरा ये सिस्टम होता था, बड़ा जो है अनकन्वीनियंट था, और इतनी शार्प इमेजेस भी नहीं दिखते थे, मोटी मोटी इमेजेस दिखती थी उसके अंदर, बहुत क्लियरिटी भी नहीं आती थी। तो हाँ, तो टीवी जो है वो कम क्लियर होती थी थोड़ी, लेकिन जो Monitors होते थे वो कंपैरेटिवली ज़्यादा क्लियर होते थे टीवी से। पिक्चर शार्पर आती थी टेक्स्ट के लिए, बेसिकली टेक्स्ट को ज़्यादा शार्प करने के लिए Monitors की क्वालिटी अच्छी होती थी। तो ये हाँ, स्कूल लैब में आपके होंगे, काफ़ी जगह पे आपने इसको देखा होगा। साइबर कैफ़े में भी आज अगर कोई पुराना सा साइबर कैफ़े हो आपने देखा होगा टूटा फूटा सा, तो अभी भी वही मॉनिटर ये वाला ही रखा होगा कभी, अगर आप ध्यान दें। ठीक है, काफ़ी बच्चों के घर पे भी अभी यही चल रहा होगा, सब लोग चला रहे होंगे अभी इसको। ठीक है जी, तो ये आ, बहुत अच्छी नहीं होती थी, और इसके बाद थोड़ा एडवांसमेंट हुआ। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है cathode ray tube is basically a vacuum tube. तो ये वैक्यूम होता था, ये जो ट्यूब यहाँ पे लगी है, और कंटेनिंग एन इलेक्ट्रॉन गन, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन्स भेजने वाली गन लगी होती थी, और ये यहाँ पे फ्लोरोसेंट भरा होता था। फ्लोरोसेंट क्या होता है? फ्लोरोसेंट मतलब जो हमारी सीएफएल होती थी पहले स्पाइरल वाली, उसके अंदर भी फ्लोरोसेंट होता था। ठीक है, तो फ्लोरोसेंट से चमक बढ़ती है, जहाँ पर भी सीएफएल हो गई, ट्यूबलाइट हो गई, इसके अंदर फ्लोरोसेंट पाउडर भरा होता है, तो पाउडर इसके अंदर भरा होता था, और इलेक्ट्रॉन गन जो है प्रोजेक्शन करती थी एक तरीके से, तो वो चमक करके आपकी स्क्रीन पे आगे आता था। ठीक है जी, तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आपके सबके घर में हुआ करता होगा।
ठीक है, तो चलिए सर, आ, आ, आप जो स्क्रीन यूज कर रहे हो प्रेजेंटली, इसे टेक्निकली क्या कहते हैं जिसमें आप एक्सप्लेन एंड राइट साइमल्टेनियसली कर सकते हो? इसको स्मार्ट बोर्ड कहते हैं। और स्मार्ट बोर्ड भी आ, ऐसा समझ लो कि जो नई टेक्नोलॉजी आई है, इसकी बात कर लेते हैं थोड़ी। अब ये टेक्नोलॉजी अगर आज भी चल रही होती तो स्मार्ट बोर्ड पॉसिबल नहीं होते। आप ये सोचो कि इतनी छोटी टीवी बनाने के लिए उसको इतना गहरा करना पड़ता है, तो स्मार्ट बोर्ड इतना बनाने के लिए उसको कितना गहरा करना पड़ता, मतलब एक कमरा तो आपकी टीवी ही खा जाती, तो फिर आप इसको रखते कहाँ पे और कैसे वीडियो बनाते। तो अगली टेक्नोलॉजी जो आई है हमारी, आई लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले वाली एलसीडी टेक्नोलॉजी। तो एलसीडी टेक्नोलॉजी मतलब लिक्विड क्रिस्टल का यहाँ पे कंसेप्ट थोड़ा सा लिखा होगा कि आज के ज़माने में जो भी अब हमें जो टीवी मिल रही है, जो मॉनिटर मिल रहा है, जो स्क्रीन मिल रही है, वो सारी एलसीडी बेस्ड है। तो एलसीडी में क्या लिखा है कि monochrome pixels arranged systematically between a couple of transparent electrodes and two polarising filters. तो यहाँ क्या है कि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे कि पोलराइजिंग फिल्टर्स क्या होता है और ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रोड्स क्या होते हैं। एक्चुअली मैं इतना समझ लो कि जैसे आप पिक्सल्स जानते होंगे कि भाई आप आप अपना फ़ोन लेने जाते हो, आप कहते हो कि भाई पिक्सल्स ज़्यादा अच्छे होने चाहिए। तो पिक्सल मतलब क्या होता है समझ लो, अगर आप अपनी स्क्रीन को बहुत ज़्यादा जूम करोगे, माइक्रोस्कोप से देखोगे तो आपको इतने छोटे छोटे बल्ब दिखाई देंगे। तो ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रोड्स मतलब क्या है कि ये बल्ब लगे हैं और जाहिर सी बात है कि इनकी कहीं से तारें भी जुड़ी होंगी, भाई ये बल्ब है, ये भी बल्ब है, सारे बल्ब हैं, ये सारे के सारे बल्ब हैं, ये स्क्रीन नहीं है कोई, ये बल्ब लगे हैं। तो जिस स्क्रीन के पिक्सल जितने कम होंगे, इसका मतलब जिसके बल्ब जितने बारीक होंगे उतने ज़्यादा पिक्सल और उतनी क्लैरिटी दिखाई देगी। जितने बल्ब्स को बड़ा करते जाओगे उतनी वो थोड़ी सी बुरी क्वालिटी आपका फ़ोन देगा। तो पुराने ज़माने का फ़ोन देखिए, आइकन बड़े बड़े होते थे और दिखता था, कटा कटा सा दिखता था। लेकिन अब आप कोई महंगा फ़ोन लेंगे, मी के आप सस्ते फ़ोन में भी आप देखो तो फोर के डिस्प्ले आने लगा है। फोर के का मतलब ये है कि अब ये बल्ब बहुत छोटे हो गए हैं और आपको क्लियर ज़्यादा पिक्चर दिखता है। तो यहाँ पे जो पिक्सल है हमारा, इसको ध्यान से समझ लेते हैं कि काम ये क्या करता है। तो देख लो भाई, ये बल्ब है और सारे बल्ब तार से जुड़े हैं। तो ट्रांसपेरेंट इलेक्ट्रोड मतलब कि तारें नहीं दिखती हैं आपको स्क्रीन पे, तारें दिखती हैं क्या? बल्ब तो हैं लेकिन तारें गई हैं, वो ट्रांसपेरेंट हैं और जा करके कहीं से कनेक्टेड हैं। तो जब भी आप कोई पिक्चर देखते हो, सपोज इसमें क्या है कि आप कुछ पिक्चर देख रहे हो, कुछ कलर हैं, तो ये आपको कोई चित्र दिख रहा है, इसमें कोई मूवी दिखती है। लेकिन असल में क्या होता है कि ये बल्ब होते हैं और हर एक बल्ब जो है उसको कलर दे दिया है मशीन ने। प्रोसेसर यही गणना करता है कि किस बल्ब को कौन सा कलर देना है। तो बस सारे बल्ब अपने अपने कलर में जल रहे हैं और उसके वजह से आपको एक पिक्चर दिखाई दे रहा है। और अगर कोई मूवी चलती है तो उसका मतलब ये होता है कि वो बल्ब बार बार कलर बदल रहे हैं अपना, किस हिसाब से, आ, जैसे जैसे मूवी का ऑर्डर उसमें डला हुआ है उस हिसाब से, तो आपको लग रहा है कि कोई मूवी चल रही है और चित्र हिल रहे हैं। असल में बात ये हो रही है कि बल्ब अपना कलर बदल रहे हैं। और हमने पिछले लेक्चर्स में आर जी बी पढ़ा था, रेड, ग्रीन और ब्लू। तो एक बात ध्यान दीजिए, कोई भी एलईडी बल्ब होता है ये केवल तीन कलर में ही जल सकता है, या तो रेड में जलेगा, या तो ग्रीन में जलेगा, या तो ब्लू में जलेगा। लेकिन इतने सारे कलर्स कैसे जनरेट करता है? क्योंकि ये प्राइमरी कलर्स हैं और इनके कॉम्बिनेशन से कोई भी बल्ब किसी भी कलर में जल सकता है। तो इसका एक एग्जाम्पल आप ले लो, जैसे आपने चाइनीज झालर देखी होगी जो कि हर कलर में जल जाती है, उसके साथ रिमोट भी आता है किसी किसी के साथ। देखिए किसी ने रेड ग्रीन ब्लू तो बेसिक जलती है, लेकिन अगर वो रेड को थोड़ा जला दो, थोड़ा ग्रीन जला दो तो थोड़ा ब्लू हो जाएगा या थोड़ा पर्पल हो जाएगा। हर कलर में कॉम्बिनेशन से जला सकते हैं। तो एक एलईडी आपने ऐसी देखी होगी, कोई कोई आती है जो रेड ग्रीन ब्लू तीनों में जलती है। तो बस वही चीज़ का छोटा रूपांतरण रूपांतरण है जो कि यहाँ लगा रहता है और यही आपका जला करता है। क्या स्मार्ट बोर्ड एलसीडी स्क्रीन है? अलग अलग मोबाइल में अलग अलग पिक्सल कंपनी के हिसाब से होता है। जी हाँ, ठीक है जी। प्रोजेक्टर के बारे में बताइए, मैंने उससे पढ़ाई की है। ओके, चलिए प्रोजेक्टर के बारे में बताते हैं। स्मार्ट बोर्ड के लिए अदर चीज़ें भी चाहिए सर क्या? स्मार्ट बोर्ड कितने कितने का है? अच्छा, ज़्यादा क्वेश्चन हो रहे हैं स्मार्ट बोर्ड के लिए। आप भी करना चाहते हो क्लास यूट्यूब पे, तो स्मार्ट बोर्ड का मैं आपको जगह बता दे रहा हूँ कहाँ मिलता है, जा कर के ले लीजिएगा, ठीक है। आ, इतने स्टूडेंट्स हैं और लाइक कितने कम क्यों? हाँ भाई, लाइक वाइक करते जाओ। तो यहाँ पे बस ऐसा समझ लो कि यही टेक्नोलॉजी है जिसको कि सरल भाषा में एलसीडी टेक्नोलॉजी कहते हैं। तो बात करते हैं स्मार्ट बोर्ड की, तो स्मार्ट बोर्ड में भी सेम यही है। अब भाई देखो क्या है ना कि पहले ये तकनीक जब निकली तो बल्ब थोड़े बड़े होते थे और थोड़ा दूर दूर होते थे, तो उससे उतनी क्लैरिटी नहीं होती थी। अब टेक्नोलॉजी वहां पे पहुंच चुकी है कि ये बहुत छोटे छोटे बल्ब भी बना सकते हैं जो आपके फ़ोन की स्क्रीन है। महंगा फ़ोन आप लेते हैं, फोर के तक की डिस्प्ले जा चुकी है, एट के बनने की तैयारी हो रही है। तो ये फोर के एट के मतलब होता है कि कम से कम जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा छोटे से छोटे बल्ब बना करके अंदर डालना, अंदर उसमें अटाना छोटी छोटी स्क्रीन में, तो क्लैरिटी और बढ़ जाती है, बिल्कुल शार्प इमेज आ जाती है। और आज के टाइम में अगर कोई आप फ़ोन लेके बिल्कुल बगल से देखोगे ना, तब भी आपको बल वो पिक्सल नहीं दिखाई देंगे। पुराने फ़ोन में थोड़ा बारीक से देखो तो पिक्सल समझ में आ जाते थे, अब वो चीज़ नहीं होती है। तो अब टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ चुकी है कि इतना बड़ा स्क्रीन भी बन सकता है, ठीक है। पहले ये पॉसिबल नहीं था और इतना सस्ता नहीं है, बहुत महंगा, बहुत महंगा सेटअप होता है, लाखों में इसकी कीमत जाती है। बट अगेन पॉसिबल हुआ है ऐसा कर, कर पाना, क्योंकि अब ये जो बल्ब लगा के, बारीक बल्ब लगा के स्क्रीन बनाने की जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत विकसित कर चुकी है। ठीक है जी। तो अब इसमें एक चीज़ और जोड़ लो कि अब यहाँ बारी आ, अब यहाँ बारी आती है ये समझने की कि ये लिखता कैसे है, ये टच कैसे काम करता है। तो टच के काम करने के भी अलग अलग टेक्नोलॉजीज होती हैं। जैसे अभी एलसीडी हमने पढ़ा, एलईडी एक अलग तकनीक है मॉनिटर बनाने की, वैसे ही टच की भी अलग अलग टेक्निक्स होती हैं। ठीक है, आपके फ़ोन में जो आपका फ़ोन का स्क्रीन है, ये तो भाई एक मॉनिटर लगा है, ये तो चलो समझ में आ रहा है कि फ़ोन में मॉनिटर है, लेकिन इसके ऊपर क्या है कि एक और टच की भी लेयर लगी है और उस लेयर में अगेन अदृश्य तारे गई हैं और उसमें भी अगेन ऐसे ही पिक्सल्स बने हुए हैं तारों से। तो जब भी आप कहीं पे टच करते हो तो वो एक्सेस माप लेता है कि एक्स और वाई एक्सेस पे कहाँ पे किस पोजीशन पे आपकी टच हुई है। तो जो अदृश्य तारें होती हैं जो बिछी हैं, जो आपको दिख नहीं रही, वो आपका टच डिटेक्ट कर लेती हैं और वहाँ पे काम हो जाता है जो होना हो, बटन प्रेस होना हो जाता है, कुछ लिखना हो लिख जाता है, ये तरीका होता है। ठीक है, और उसके बाद दूसरी चीज़ की अब स्मार्ट बोर्ड में ये तकनीक नहीं होती है, क्योंकि स्मार्ट बोर्ड में जैसे फ़ोन है तो फ़ोन में आप वो लगा सकते हो अदृश्य तारें, लेकिन स्मार्ट बोर्ड इतना बड़ा होता है कि वो टेक्नोलॉजी बहुत महँगी पड़ जाएगी कि आप इतनी अदृश्य तारें भेज रहे हो यहाँ से, और बड़ी कठिन भी हो जाएगी। तो इसमें सिस्टम दूसरा यूज़ होता है। इसमें इंफ्रारेड का थोड़ा सिस्टम होता है कि इंफ्रारेड लाइट्स ऊपर से नीचे जा रही होती हैं और वो आपके टच का एक्सेस डिटेक्ट करती हैं। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे टच करता हूँ तो ये ये मॉनिटर को पता चल रहा है कि भाई ये आ, राइट से इतनी दूरी पे और टॉप से इतनी दूरी पे यहाँ पे कुछ हो रहा है, तो उस हिसाब से ये काम कर रहा है। ठीक है, तो दो टेक्नोलॉजी साइड बाय साइड चल रही हैं। एक तो हमने Monitors को पतला कर दिया है और उसके ऊपर हमने टच की भी एक टेक्नोलॉजी अलग से लगा दी है। ठीक है जी, तो ये अभी पूरी टेक्नोलॉजी है, आई होप आपको समझ में आई होगी। तो टच अलग है और टच पैड अलग है। तो टच पैड लैपटॉप में होता है जिसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है जी, तो यहाँ थोड़े से देख लेते हैं सिनेमा हॉल में कैसी स्क्रीन होती है। चलिए सिनेमा हॉल की भी बात करते हैं। अच्छा ठीक है जी, कितने में लिया स्मार्ट बोर्ड? मैंने नहीं लिया है, मुझे आइडिया नहीं है, बट लाखों में इसकी कीमत है। ठीक है जी, तो हज़ारों में तो नहीं है, अभी टेक्नोलॉजी थोड़ी सी कुछ समय में हो जाएगा, कुछ हज़ारों में आ जाए, बट अभी लाखों में है। ठीक है। <clears throat> अभी आयरन मैन मूवीज जैसी टेक्नोलॉजी आ सकती है रियल में? नहीं नहीं, अभी नहीं आ सकती, लेकिन निश्चित भविष्य में आ सकती है। तो एलसीडी आपको समझ में आ गया कि भाई अब ये पतली हो गई, सीआरटी के ट्यूब नहीं बनानी पड़ती, नहीं तो इतना बड़ा मॉनिटर को एक कमरे में रखना पड़ता और वो भी इतना क्लियर नहीं होता। अब पतली से पतली जगह पे इतनी चौड़ाई इसकी होगी और इतनी चौड़ाई के अंदर ये हमारा स्मार्ट बोर्ड यहाँ पे आ गया है। ठीक है जी, अब थोड़ी सी इसमें और इम्प्रूवमेंट हुई है, इसकी हम बात करते हैं। अगली चीज़ हमारी आई है एलईडी स्क्रीन, एलईडी मॉनिटर।
तो अब ये जो पीछे लगा है ये एलईडी लगा है, ये एलसीडी नहीं लगा है। तो एलईडी क्या होता है ध्यान से देख लेते हैं, लाइट एमिटिंग डायोड। तो लाइट एमिटिंग डायोड का मतलब समझिए कि इसमें क्या था, एलसीडी में क्या था कि हम जो लाइट सोर्स लेते थे, जो लाइट है, ठीक है, प्रकाश जो है, प्रकाश का सोर्स जो सीएफएल में टेक्नोलॉजी यूज होती है, फ्लूरोसेंट, फ्लूरोसेंट जो ट्यूब होती है उसका यूज होता था, और इतनी भारी लाइट होने की वजह से थोड़ा वजन ज़्यादा होता था और पावर ज़्यादा लेती थी और ब्राइटनेस भी उतनी नहीं होती थी। समय के साथ आप ध्यान दें, एलसीडी जो होती है या सीएफएल जो होती है उसकी ब्राइटनेस कम होने लगती है। तो अब क्योंकि प्रकाश देने की टेक्नोलॉजी नहीं आ गई है, आप मार्केट में देखें अब आपको सीएफएल नहीं मिलती कहीं पे, अब हर जगह एलईडी मिलती है। तो सेम क्योंकि मार्केट से भी सीएफएल गायब हो गई, उसका रीज़न था कि प्रकाश की एक नई तकनीक ईजाद हो गई जिसको एलईडी लाइटिंग बोलते हैं, जिसमें जो पावर कम लेती है, चमक ज़्यादा देती है, ज़्यादा लंबे समय तक चलती है और वज़न में कम होती है, जगह कम घेरती है। तो बस उस टेक्निक को उठा करके लगा दिया गया और इससे हमारी एलईडी टीवीज आ गई, यानी कि वो एलईडी जो आपकी घरों में लगती हैं उसी टेक्नोलॉजी को मॉनिटर में यूज़ किया गया और आपकी एलईडी टीवीज आ गई। ये टीवी बहुत पतली हो गई। जैसे सपोज एलसीडी टीवी मेरे घर पे है, आज भी मेरे घर पे एलसीडी टीवी चल रही है, उसकी चौड़ाई इतनी मोटी है, तो जो एलईडी टीवी आ गई, लाइट पतली होने की वजह से और ज़्यादा चमकीली होने की वजह से उसकी चौड़ाई इतनी हो गई, ठीक है। तो चौड़ाई और कम कर दी एलईडी टीवी ने और चमक को और बढ़ा दिया। एक बोर्ड और होता है जिसमें फेस फ्रंट से लिखते हैं ट्रेनर्स, वो ट्रांसपेरेंट टाइप होता है, वो क्या है, चलिए उसके बारे में भी बात करते हैं, ठीक है। फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, अच्छी बात है। जनरेशन के हिसाब से एलईडी स्क्रीन कौन सी जनरेशन होगी, इसमें कोई जनरेशन नहीं है, बस यह है कि टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, ठीक है जी। तो चलिए ये आपको समझ में आ गया कि इसमें क्या हुआ कि ये इसलिए क्या है, मच लेस पावर लेते हैं, पावर कम लेते हैं, सीआरटी से तो बहुत ही कम लेते हैं, जो पहले की बड़ी टीवीज थी वो बहुत पावर लेती थी, तो ये वैसे ही ऑलरेडी कम पावर लेती हैं और इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी होती हैं क्योंकि इनसे रेडिएशन वगैरह भी उतना नहीं निकलता है, ठीक है। तो क्या फ़र्क है ये, इसमें क्या होता है कि light emitting diode back lighting के लिए यूज़ होता है, एलईडी की टेक्नोलॉजी बैक लाइटिंग जो होती है उसके लिए यूज़ होती है, और instead of cold cathode fluorescent CFL, तो जो एलसीडी दिखाई थी उसमें सीएफएल यूज़ होती है और इसके अंदर हमारी जो एलईडी है उससे बैक लाइटिंग होती है, ठीक है जी। तो ये आप सबको समझ में आ गया। तो अभी बात कर रहे हैं काफ़ी बच्चे कि प्रोजेक्टर की, कि वो ट्रांसपेरेंट सा होता है, मतलब जैसे चल रहा है और मैं आ गया तो मेरे चेहरे पे भी चित्र छप जाता है, उसी की बात कर रहे हैं ना आप लोग कि वो क्या चीज़ होती है। वो भी एक टेक्नोलॉजी है मॉनिटर के तरीके से ही इमेज दिखाने की, और उसको प्रोजेक्टर कहते हैं एक्चुअली।
ठीक है, तो प्रोजेक्टर क्या होता है, हाँ प्रोजेक्टर क्या होता है ध्यान से देख लेना। प्रोजेक्टर भी एक तरीके से क्या है कि भाई जैसे क्या है कि जो स्क्रीन है इस समय मेरे पीछे लगी है, प्रोजेक्टर में मेरे पीछे नहीं, स्क्रीन मेरे आगे होती है। मतलब जैसे आगे कैमरा होता है ना, तो कैमरे को प्रोजेक्टर मान लो और वो रोशनी फेंक रहा है, वो रोशनी फैलते हुए जाती है, जिस दीवार पे टकराती है, ठीक है। तो जैसे सपोज ये प्रोजेक्टर है ऐसे, और ये इसका लैंप इस तरीके से है, ये रोशनी फेंकता है इस तरीके से, और अगर सामने दीवार होती है तो यहाँ पे चित्र छप जाता है। तो जो पिक्चर हॉल आपका होता है उसमें प्रोजेक्टर टेक्नोलॉजी होती है, मॉनिटर टेक्नोलॉजी नहीं होती। हालांकि अब टेक्नोलॉजी इतनी विकसित हो गई है कि जो सिनेमा हॉल में जो पर्दा होता है उसकी जगह पे एलसीडी आ सकती है या एलईडी टीवी आ सकती है। इतनी टेक्नोलॉजी विकसित हो गई कि इतनी बड़ी टीवी बना दी जा सके। लेकिन प्रोजेक्टर काफ़ी पहले से आ रहे हैं और पहले ज़माने से जो एक तरीका था बड़ी स्क्रीन दिखाने का वो ये था कि लाइट फेंको। तो छोटा सा लेंस होता है जिसमें बहुत तेज़ लाइट निकलती है। आपको जान को आश्चर्य होगा कि वो इतनी तेज़ लाइट होती है कि वो पता नहीं कितने वॉट जो है वो लैंप लेती है, बहुत तेज़ रोशनी उसकी होती है, लेकिन वो लेंस से फोकस्ड होती है। तो फोकस होती है तो हर जगह नहीं फैलती, वो एक जगह जाके एक पर्दे पे गिरती है और उससे आपको वो सामने इमेज दिखाई देती है। इसलिए प्रोजेक्टर पीछे लगा होता है और थोड़ा ऊपर लगा होता है, ताकि जैसे आप देखते हैं ना कि कभी-कभी पिक्चर हॉल में लोग जो आगे निकलते हैं तो अंधेरा आ जाता है पर्दे के ऊपर, क्योंकि वो रोशनी उनके ऊपर पड़ने लगती है। तो वो घर पे भी आप लगा सकते हो, लेकिन वो इतना एफिशिएंट नहीं होता जितना स्मार्ट बोर्ड होता है। इसमें क्लैरिटी ज़्यादा होती है और लिख भी सकते हो आप। ठीक है, तो चलिए, तो आपको समझ में आ गई चीज़। प्रोजेक्टर की कमांड वॉल पर होती है, ये कैसे पॉसिबल है? वो बोर्ड टाइप होता है एकदम शीशे की तरह, उस पर टीचर पेन से लिखते हैं। अच्छा जी, लैपटॉप का रिफ्लेक्ट प्रोजेक्टर से पर्दे या दीवार पर पड़ता है। ठीक है, तो ये समझ में आ गया सबको कि क्या होता है। चलिए आगे बात करते हैं, प्रोजेक्टर की भी हमने बात कर ली, और आगे बात करते हैं थोड़ा Printers के बारे में बात करते हैं। Printers क्या होते हैं, तो Printers को भी देख लीजिए। Printers एक हमारा होता है लेज़र प्रिंटर। तो लेज़र प्रिंटर में क्या होता है, लेज़र जैसा नाम है लेज़र, तो लेज़र एक मतलब रोशनी से प्रिंट होता है। ठीक है, जैसे फोटोकॉपी के मशीन में देखा है लेज़र का भी, फोटोकॉपी मशीन में बल्ब देखा है, बल्ब जाता है ऐसे करके, तो वही लेज़र प्रिंटर है जिसमें बल्ब रोशनी से छपाई होती है। इसमें कुछ बातें ध्यान देना कि आ, ये फास्ट होता है, ठीक है ना। फोटोकॉपी वाला जो आप देखते हो, फोटोकॉपी वाली मशीन, वो इसी पे काम करती है। इसमें ड्राई इंक होती है, ठीक है, उसमें रोल डलता है, पाउडर, काला पाउडर होता है, रोल डलता है। ब्लैक एंड वाइट के लिए बहुत बढ़िया होता है और बहुत चीप पड़ता है ब्लैक एंड वाइट में। कलर में बहुत महंगा हो जाता है, इसलिए कलर हमको दिखता ही नहीं है, क्योंकि कलर में हमको बेसिकली इंक जेट प्रिंटर दिखता है। ये ब्लैक एंड वाइट के लिए ज़्यादा यूज़ होता है, फास्ट होता है, बस एकदम डाला निकाला, इस हिसाब से होता है, ठीक है। तो फोटोकॉपी वाली मशीन मतलब लेज़र प्रिंटर। हाँ, इसमें ड्राई इंक पाउडर वाली पड़ती है, ठीक है जी। तो ये समझ में आया। हाँ, तो ये लेज़र प्रिंटर के कुछ फ़ायदे हैं और इसीलिए सारे लोग आ, इसी का यूज़ करते हैं। आप प्रिंट आउट भी कभी-कभी कहीं साइबर कैफ़े में देते हो तो वो निकालते कहाँ से हैं, इसी को कनेक्ट कर देते हैं फोटोकॉपी मशीन को ही अपने कंप्यूटर से, और वहीं से प्रिंट आउट निकल निकाल लेते हैं। यहाँ रखा और वहाँ निकला, तुरंत निकलता है रोल में घूमते हुए लाइट जाती है। तो लाइट जो होती है लेज़र होती है और लेज़र की टेक्नोलॉजी से वो छपाई हो जाती है, ठीक है जी। अगला है हमारा इंकजेट प्रिंटर। तो inkjet printer basically colour printer जिसको कहते हैं, कलरफुल प्रिंटर इसके अंदर से निकलता है। इसमें बेसिकली लिक्विड इंक यूज़ होती है, आपने देखा होगा। आ, इसमें देखो, ये देख रहे हो ना, इधर डब्बा लगा है, इसके अंदर लिक्विड इंक होती है सी एम वाई के में, cyan magenta yellow and black, C M Y K के चार डब्बे लगे होते हैं, उनमें लिक्विड इंक होती है और ये कंपेरेटिवली स्लो होता है और थोड़ा कॉस्टली भी होता है। लेकिन जो कलर प्रिंट आउट होते हैं उसके लिए चीपर यही है। उसमें लेज़र प्रिंटर में आप कलर में जाओगे तो महंगा पड़ जाएगा और कलर एक्यूरेसी इसमें बहुत होती है। जो कलर एक्यूरेसी है इसमें ज़्यादा है, क्योंकि लेज़र प्रिंटर में क्योंकि ड्राई इंक होती है तो उतनी एक्यूरेट नहीं होती। इसमें फ़ायदा क्या होता है, क्योंकि इंक गीली होती है तो कलर कॉम्बिनेशन पॉसिबल होता है। जैसे देखो आप ये प्रिंट आउट निकल के आ रहा है तो उसमें लाइट ब्लू भी है, डार्क ब्लू भी है, पिंक भी है, तो ये सी एम वाई के को मिला करके कलर्स बनते हैं। तो लिक्विड में क्या होता है कि वो मिक्सिंग पॉसिबल है, लेकिन ड्राई अगर पाउडर होगा लेज़र प्रिंटर में तो मिक्सिंग उतनी पॉसिबल नहीं है। इस वजह से लेज़र प्रिंटर में कलर टेक्नोलॉजी महंगी भी है और इसकी कलर भी एक्यूरेसी कम है, इसकी कलर एक्यूरेसी ज़्यादा है। But again black and white निकालोगे तो महंगा पड़ेगा, इसलिए साइबर कैफ़े वाले इससे प्रिंट आउट करते हैं तो पैसे ज़्यादा चार्ज करते हैं, क्योंकि इसकी इंक वगैरह महंगी आती है, ठीक है। एप्सन का आता है, जी हाँ हाँ हाँ, जो भी लगा है वो एप्सन भी है, कैनन भी है, बहुत सारे प्रिंटर्स आते हैं। अदर कंप्यूटर में कम काम करेगा, हाँ जी। कलर प्रिंटर में लाइनिंग आती है, अच्छा। ग्लास वाइट बोर्ड पे तो वाइट बोर्ड होता है जिसपे शीशा लगा होता है, बस शीशा लगा के पीछे सफ़ेद रंग लगा के भी आप वाइट बोर्ड बना सकते हो, ठीक है जी। तो अनअकैडमी पे हर महीने मेरी क्लास आती है, आपने बताया था चीप एंड स्पीड अच्छी होती है, इसमें पाउडर होता है, ठीक है जी। चलिए, तो समझ में आ गया सबको। लेज़र कैमरा भी होता है, आ, लेज़र कैमरा भी होता है, हाँ कह सकते हो। लेज़र प्रिंटर में कैमरा होता है, जो लाइट ऐसे जाती है तो कैमरा उसकी फ़ोटो खींच लेता है और उसको छाप करके देता है, कह सकते हो होता है कैमरा उसके अंदर, ठीक है। हाँ, ये दोनों पे काम करेगा, लेकिन कलर के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। ब्लैक एंड वाइट के लिए आपका लेज़र प्रिंटर ज़्यादा यूज़ होता है, वो चीपर और फास्टर होता है। कभी इसमें ध्यान देना, प्रिंट आउट निकलता है बड़ा धीरे धीरे निकलता है, इतना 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 करके निकलता है, थोड़ा निकलेगा थोड़ा निकलेगा थोड़ा निकलेगा, धीरे धीरे निकलता है। ब्लैक एंड वाइट भी धीरे निकलता है। लेज़र प्रिंटर में क्या होता है, एक साथ निकाल देता है, ठीक है जी, क्योंकि वो एक साथ फोटो खींच करके निकालता है, ये थोड़ा थोड़ा रीड करके बनाते हुए चलता है डिज़ाइन को, ठीक है जी। तो ये आपको समझ में आ गया, इंकजेट प्रिंटर की क्वालिटीज आपको समझ में आ गई। अगला लास्ट प्रिंटर है हमारा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर देख लो भाई, ऐसा होता है, आप रिजर्वेशन कराते हो कभी रिजर्वेशन काउंटर पे, एलपीजी जो गैस लेते हो उसकी जो पर्ची होती है, आ, अपने स्कूल में या कॉलेज में जो बिल भरते होगे उसमें जो आपको रसीद मिलती है, वो आप देखते हो कभी कभी जो मार्कशीट आपको मिलती है, डिमांड ड्राफ्ट मिलता है, उसमें जो पेज होता है साइड में डॉट होते हैं, मतलब इसका जो पेज होता है ना, इसमें ऐसे साइड में डॉट डॉट होते हैं, कभी ध्यान देना, ऐसे करके डॉट डॉट होते हैं और इनको फाड़ने में बहुत मज़ा आता है साइड का। कभी मार्कशीट वगैरह भी ऐसे ही इसी से इसी प्रिंटर से प्रिंट होती हैं। इसका बेसिकली काम क्या है, जैसा कि नाम है डॉट मैट्रिक्स, तो ये डॉट डॉट करके टेक्स्ट लिखने का काम आता है केवल, ये टेक्स्ट के लिए एफिशिएंट है और किसी काम के लिए एफिशिएंट नहीं है। तो ये टेक्स्ट को कुछ ऐसे डॉट डॉट करके लिखता है। जो भी बिल वगैरह होते हैं उनमें ज़्यादातर में ये इस तरीके से यूज़ होता है, कभी ध्यान दिया है? हाँ, तो ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है, पॉइंट पॉइंट में प्रिंट प्रिंट करता है, ठीक है जी। तो <laughs> बड़ा मज़ा आता है साइड साइड उसके फाड़ने में, जो टिकट आप लेते हो उसके भी साइड कैसे फाड़ सकते हो, मार्कशीट के भी साइड के हटा सकते हो। तो अगर आप लैमिनेट करने अपनी मार्कशीट को कभी ले जाओगे तो दुकान वाला ही फाड़ देगा, क्योंकि बहुत चौड़ा हो जाता है तो लैमिनेट हो नहीं पाता, तो वही फाड़ देता है साइड के और उसको फिर लैमिनेट कर देता है, ठीक है। हाँ, हर जगह इसका यूज़ होता है, जहाँ पे भी आप देखो टेक्स्ट लिखा है डॉट डॉट करके तो इसमें भी यूज़ होता है। और इंक के बारे में बात कर लेते हैं, तो इसमें क्या है, इंक का रिबन डलता है और ये ब्लैक में ही होता है और कोई कलर इसमें नहीं आता, क्योंकि ब्लैक एंड वाइट केवल टेक्स्ट छापने के काम आता है, तो बिलिंग में ज़्यादातर यूज़ होता है। इसके अंदर रिबिंग रिबन होता है और रिबन के ऊपर लिक्विड काली इंक लगी रहती है। रिबन में कोई ऐसा सिस्टम होता है कि वो जो रिबन है काले रंग का वो हमेशा गीला होता है। तो इसमें टेक्नोलॉजी जो होती है वो ये होती है कि भाई ये रिबन गया हुआ है काला, ठीक है, इसके पीछे यहाँ पे पेपर है और यहाँ एक सुई जैसा इसका हेडर इसको कहते हैं, तो वो टेक्स्ट के हिसाब से टक टक मारता रहता है इस पर और पीछे जो है छपता रहता है, जैसे जैसे मारता जाता है वैसे वैसे टेक्स्ट छपता जाता है, ठीक है। तो ये भी गीला होता है। तो जितने भी प्रिंटर्स हमने देखे सबकी लिक्विड इंक होती है, केवल लेज़र प्रिंटर ऐसा है जिसमें कि ड्राई इंक पाउडर का रोल डला होता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये हमारा आ चुका है। सारे शोरूम में यही प्रिंटर यूज़ होता है फॉर रिसिप्ट्स, जी हाँ। बैंक में पासबुक वगैरह में भी यही यूज़ होता है, सही बात है। रेलवे टिकट में यूज़ होता है, कहीं घूमने जाते हैं तो इसी का यूज़ होता है, सही बात है, हर जगह यही होता है। टाइपराइटर जैसे ऑटोमेटिक टाइपराइटर मान लो इसको एक तरीके से। और सबसे सस्ता होता है, इंक भी सस्ती पड़ती है, मतलब का काम कर देता है और यही इसका यूज़ होता है। बस यही तीन मेजर प्रिंटर्स आते हैं और कोई ख़ास प्रिंटर नहीं आते हैं, ठीक है। स्क्रीन में ड्राई इंक लिखा हुआ है, कहाँ लिखा है भाई? Image established printer images and text are drawn out tiny dots when print head strikes and ink soaked cloth against the paper in the required pattern of formation. They, they also use dry ink. नहीं नहीं, ये सॉरी गलत है, इसको काट देते हैं, ड्राई इंक नहीं यूज़ करता है। इसमें देखो ऊपर की लाइन में लिखा है ना कि प्रिंट प्रिंटर का हेड होता है, हेडर जो होता है वो स्ट्राइक करता है किस पे, इंक सोक्ड क्लोथ। तो जब इंक एक क्लोथ एक रिबन लगा होता है जिसमें जो इंक सोक्ड होता है, इंक में डूबा हुआ होता है, तो जब डूबी हुई इंक है तो ड्राई नहीं होगा। तो ये इसको इग्नोर कर दीजिए, शायद गलती से लाइन आ गई है। तो ये ड्राई इंक नहीं होती है और ये इंक सोक्ड रिबन होता है जिसके ऊपर हेडर जो होता है वो बार बार स्ट्राइक करता है और उससे टेक्स्ट लिख करके आता है। ठीक है जी, सबको समझ में आ गया। कुछ एग्जाम में डॉट मैट्रिक्स पर टाइपिंग स्पीड चेक होती है। अच्छा, which one is more faster? भाई लेज़र प्रिंटर ही फास्टर होता है ज़्यादा, ये भी बहुत धीरे धीरे और ये और ये नॉइजी बहुत होता है, ठीक है, ये आवाज़ बहुत करता है, बहुत आवाज़ करता है, खट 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 की आवाज़ आती है क्योंकि इस पर वो इसका जो स्ट्राइक करता है ना बार बार, तो वो हेडर बहुत आवाज़ करता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि I hope कि आपको अच्छी लगी होंगी। और बाकी हमारे पास है प्राइमरी सेकेंडरी मेमोरी के बारे में कुछ है, और ठीक है, तो इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे कि प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में इसको थोड़ा सा देख लेंगे कि प्राइमरी मेमोरी किसे कहते हैं, सेकेंडरी किसे कहते हैं, शॉर्ट में भी जान लेते हैं। आ, दो टाइप की मेमोरी होती है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी दो टाइप की होती है, रैम और रोम। तो रैम और रोम ये प्राइमरी होती हैं, जो मेमोरी प्राइमरीली लगी हुई है आपके बोर्ड के अंदर। और सेकेंडरी क्या होती है, हर टाइप की हार्ड डिस्क ड्राइव है, एसएसडी है, मेमोरी कार्ड है, या पेन ड्राइव है या फ्लैश ड्राइव है, ये सारी की सारी सेकेंडरी होती हैं जो आप हटा सकते हो, लगा सकते हो, वो केवल स्टोरेज के लिए होती हैं, कंप्यूटर के फंक्शनैलिटी के लिए नहीं होती। लेकिन रैम रोम हटा दोगे तो कंप्यूटर नहीं चलेगा। ये एसेंशियल्स होती हैं और ये आपकी महंगी भी आती हैं क्योंकि ये फास्टर होती हैं। ठीक है, तो अगले लेक्चर में इनमें और अच्छे से हम बात करेंगे और आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर। और KB10 कोड ज़रूर यूज़ करें 10% डिस्काउंट प्राप्त करने के लिए अनअकैडमी पे। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर कर सकते हैं वीडियो को ऐसी वीडियो देखने के लिए। डेली सात बजे आप आ सकते हैं, मैं डेली नियम से सात बजे आ जाता हूं और ऐसे ही हम लोग कठिन से कठिन कंसेप्ट्स को ईजी बना करके पढ़ते हैं। तो मिलके साथ में पढ़ते हैं। आई होप क्लास आपको अच्छी लगी होगी और सबको थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए have a nice day and take care.